हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने channal accounts your solution में। मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं Busy Software को अपडेट कैसे किया जाता है, इसके बारे में आपके लिए मैं बताऊंगा कि Busy Software में जो नया अपडेट आया है वो कैसे चेक कर सकते हो आप। आपका जो गूगल क्रोम है वो ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करोगे तो यहाँ पे सर्च बार में लिखना है आपको बीजी विन। जैसे ही आप बीजी विन लिख के एंटर करोगे, एंटर करने के बाद जो फर्स्ट नंबर का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे, जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे इस तरह के एक विंडो नज़र आएगी। आपको यहाँ पे क्लिक करना है प्रोडक्ट पे। जैसे ही आप प्रोडक्ट पे क्लिक करोगे तो मेरे पास जो फर्स्ट नंबर का जो ऑप्शन है Busy 21 Rel 2.1, जो 20 फरवरी 2021 को नया अपडेट आया है, इसको आप चेक कर सकते हो। यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। आपके पास Busy Software है तो आप डायरेक्ट वहीं से अपडेट कर सकते हो। अगर आपके पास Busy Software नहीं है, अगर आप डेमो मोड में चलाना चाहते हो, सीखना चाहते हो, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और इसको इंस्टॉल करके आप इसको चेक कर सकते हो इसमें कौन से नए फीचर्स है। बीजी अगर आपके पास नहीं है सॉफ्टवेयर तो आप यहाँ से डेमो वर्जन डाउनलोड करके आप सीख सकते हो। अगर आपको अच्छा लगे सॉफ्टवेयर तो आप इसको परचेज भी कर सकते हो। मैं आपके लिए बताऊंगा कि आपके जो Busy Software हैं, आप अपने जो सॉफ्टवेयर है इसको कैसे अपडेट कर सकते हो। आप जैसे ही अपने सॉफ्टवेयर को ओपन करोगे तो आपको नीचे से फोर्थ नंबर पे एंटर करना है चेक बीजी अपडेट। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे, आपका नेट होना ज़रूरी है, तभी जाके आपको जो अपडेट है अच्छी तरह से हो पाएगा। आप देख पा रहे हो कि मेरा जो करंट वर्जन है 1.2 है और जो नया अपडेट वर्जन आया है 2.1 है। सेटअप है वो भी डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन आपको फुल सेटअप नहीं करना है। आपको केवल जो ये 20 एम बी की जो फाइल है यही आपको डाउनलोड करनी है। आपको यहाँ पे टिक मार्क करना है और ये दोनों ऑलरेडी टिक मार्क है। अब आपको करना है इसको अपडेट, डाउनलोड अपडेट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप डाउनलोड अपडेट पे क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ डाउनलोडिंग चालू हो रही है। जैसे ये डाउनलोडिंग कंप्लीट हो जाती है तो मैं आपके लिए बताऊंगा इसको अपडेट कैसे किया जाता है। इसमें दो फाइलें आपके पास डाउनलोड होगी, उसको किस तरह से पहले किसको अपडेट करना है और फिर किसको अपडेट करना है, इसके बारे में मैं आपके लिए बताऊंगा। आप देख पा रहे हो कि आपने जो अपडेट किया था वो बिल्कुल अच्छे से अपडेट कंप्लीट हो चुका है इसका डाउनलोड। और अब चेक कर सकते हो कि ये जो डाउनलोड हुआ है ये कहाँ पे आपकी जो फाइल है ये कहाँ पर है, सी यूजर्स, इसके बाद डेस्कटॉप पे ये आपकी दोनों फाइलें डाउनलोड हो चुकी है। इसको करना है आपको ओके।
जैसे आप इस पे ओके करोगे, Busy Software से आपको बाहर निकल जाना है। हुआ कि ये जो दोनों फाइलें आपके डाउनलोड हुई है, आप यहाँ से चेक कर सकते हो इसका टाइम कि ये अभी जो डाउनलोड हुई है यही वाली फाइल है या फिर और फाइल है। तो मैं चेक कर पा रहा हूँ, तो यहाँ पे जस्ट ये पाँच मिनट पहले मेरी जो फाइल थी डाउनलोड हुई है। इस पे आपको प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे, जैसे ही प्रोडक्ट पे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे यस करना है। यस करने के बाद इसको नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट, यस, इंस्टॉल। ये आप देख पा रहे हो कि इक्कीस जो बीजी इक्कीस है इसका टू पॉइंट वर्जन है, नया जो अपडेट आया है बीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को। ये आपका फर्स्ट जो ऑप्शन है ये तो अपडेट हो चुका है। जो दूसरी फाइल है इसको भी चेक करके देख लेते हैं। आपके पास जैसे आपने अपडेट किया था तो दो फाइल डाउनलोड हुई थी, एक फाइल अपन ने कर ली है अपडेट और जो दूसरी फाइल है इसको अपडेट कर रहे हैं। इस पर आपको यस करना है, नेक्स्ट, यस, इंस्टॉल। आपकी दोनों फाइलें बिल्कुल अच्छी तरह से अपडेट हो चुकी है। अब देख लेते हैं अपना Busy Software ओपन करके कि इसमें वर्जन जो चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। पहले अपने पास 1.2 था, पहले का जो वर्जन था 1.2 था अपने पास, अब ये चेंज हो गया है। मेरे पास जो नया वर्जन है 2.1, यानी जो नया वर्जन मैंने अपडेट किया है वो मेरे सॉफ्टवेयर में अपडेट हो चुका है। इसके बाद मैं चेक करके देख लेता हूँ इसमें कि क्या-क्या चीज़ें इसमें नई, क्या-क्या नए ऑप्शन आए हैं। आप पा रहे हो कि आपका जो अपडेट किया था आपने तो आपका वर्जन चेंज हो चुका है। वर्जन चेंज होने के बाद आप इसमें चेक कर सकते हो कि आपके पास जो नया अपडेट आया है उसमें क्या-क्या चेंज हुआ है। जैसे अभी जो इशू था I F F का जो रिटर्न नहीं निकलता था इसमें, जैसे रिटर्न निकलेगा भी तो सही तरीके से जो अपने सी ए थे कर पा रहे थे, तो इस वजह से नया जो अपडेट आया है इसमें नया जो I F F का जो नया फीचर्स आया है इसके बारे में बताया गया है। इसका जो नया ऑप्शन दे दिया रिटर्न्स का कि आप यहाँ से निकाल सकते हो। जैसे उस I F F का रिटर्न निकालना है आपको, तो आपको जीएसटी रिपोर्ट्स पे क्लिक करना है, जीएसटी रिटर्न्स, और यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि पहले ये वाला जो ऑप्शन था I F F invoice furnishing facilities का, ये नहीं था, और ये जो नया जो अपडेट आया है 20 फरवरी 2021 का, इसमें ये अपडेट आ चुका है और आप यहाँ से अपना रिटर्न निकाल सकते हो और अपने सीए को आप भेज सकते हो। मैं आपके लिए बता देता हूँ कि ये रिटर्न किस तरीके से निकालना है। जैसे आप I F F invoice furnishing facilities पे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे आपकी डेट एंटर करनी है, कौन से डेट से कौन सी डेट तक का आप डेटा भेजना चाहते हो। मैं 1 अप्रैल से 30 अप्रैल का डेटा सेलेक्ट, डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद मुझे करना है एंटर। एंटर करने के बाद आप देख पा रहे हो कि मेरे पास इसमें बी टू बी इनवॉइस है ओनली 3, और अगर आपके पास कोई क्रेडिट नोट डेबिट नोट होगा तो ये भी आपके सामने आ जाएगा, क्योंकि ये जो पार्ट्स है I F F का जो टैक्स से रिलेटेड है, जिन पार्टियों के साथ आप बिजनेस करते हो या जिन पार्टियों को आप माल भेजते हो उनका अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो गवर्नमेंट ने जो नई स्कीम निकाली है I F F, इसमें यह होता है कि आप जैसे किसी के लिए माल बेचते हो तो वो आपका जो क्वार्टरली रिटर्न का सिस्टम था उसमें वो अपना आईटीसी बिल्कुल नहीं क्लेम कर पा रहा था और उसको जो टैक्स था जो ज़्यादा पे कर रहा था। तो अब जो नई स्कीम निकाली है I F F की, इसमें आप हर मंथ अपने क्लाइंट्स के जो रिटर्न्स जो फाइल करोगे या अपनी पार्टियों के जो रिटर्न फाइल करोगे, अगर उस महीने में आपने 10 पार्टियों को ही अगर माल बेचा है जीएसटी वाली पार्टियों को, तो आपको वो 10 पार्टियों की बी टू बी की डिटेल आपको जीएसटी पोर्टल पे अपलोड करवानी है। वो जो आप अपलोड करवाओगे उस स्कीम का नाम है I F F A, और इसके थ्रू आप जैसे ही अपलोड करोगे तो आपका रिटर्न फाइल हो जाएगा और फाइल होने के बाद उनको आप जैसे आपके कस्टमर है उनको आईटीसी मिल जाएगा। इस तरीके से आप चेक कर सकते हो। और इसका जो रिटर्न निकालना है वो किस तरीके से आपको निकालना है इसके बारे में मैं आपके लिए बिल्कुल अच्छे से बता देता हूँ। आपको क्लिक करना है I F F invoicing furnishing facilities e return. इस पे आप जैसे ही एंटर करोगे आपके पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, जे एस ओ एन और सी एस वी फाइल। जैसे आप जे एस एन फाइल पे क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे डेट आएगी, डेट, डेट का आप भेजना चाहते हो। डेट एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको पाथ सेलेक्ट करना है कि आप जो ये फाइल बनेगी जो आपकी कहाँ जाके सेव होएगी। तो आपको यहाँ पे मैंने डेस्कटॉप सेलेक्ट कर रखा है।
इस पर मैं कर देता हूँ ओके। यहाँ पे आपको ज़रूर चेक करना है, अगर आपका कोई एरर है यानी कोई किसी पार्टी का जीएसटी नंबर गलत है तो यहाँ पे आपके लिए बता दिया जाएगा कि आपका इस पार्टी का जीएसटी नंबर सही नहीं है। तो आपको एरर्स पे बिल्कुल अच्छे से चेक करना है। जैसे क्रेडिट नोट, डेबिट नोट जो बनता है उसमें Invoice नंबर भी डालने के पहले आवश्यकता पड़ती थी, उसमें भी अगर आपने कुछ गलत कर रखा है तो यहाँ से वो बता दिया जाएगा। आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करोगे तो आपकी फाइल बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इसको चेक कर लेते हैं। जैसे ही मैं चेक करूंगा तो मेरे पास जो ये फाइल है बिल्कुल अच्छे से बन गई है। अब मैं इस फाइल को अपने सीए को मेल कर सकता हूं। जैसे ही मैं मेल करूंगा इस फाइल को वो अपलोड कर देंगे जीएसटी पोर्टल पे और हमारे जो क्लाइंट है उनको आईटीसी मिल जाएगा और हमारे कोई मिसमैच भी बिल्कुल भी नहीं आएगा। इसके अलावा जो दूसरा जो फॉर्मेट है उसके बारे में भी मैं आपके लिए बता देता हूँ कि दूसरे फॉर्मेट की कैसे निकालनी है। सीएसवी फाइल जैसे ही आप बनाओगे तो आपको इस पे सीएसवी फाइल पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहाँ पे भी सिंपल तरीके से आपको डेट एंटर करनी है और इसके बाद आपको F2 click करना है। जैसे आप डेट एंटर करने के बाद यहाँ पे F2 enter करना है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, एरर जो भी एरर होगा पता चल जाएगा। अगर एरर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात है ही नहीं। आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। फाइल बन गई है, देख सकते हो कि आपकी जो सीएसवी फाइल है ऑनली करेंगे आपके जैसे सीए इसको इस फाइल को अपलोड करेंगे तो आपके जो भी जिनके लिए आप माल बेचते हो तो उनको आईटीसी मिल जाएगा और आपका रिटर्न फाइल हो जाएगा और उनको कोई किसी तरह का मिसमैच बिल्कुल नहीं आएगा। इस तरीके से आप अपना जो Busy Software है जो अपडेट कर सकते हो। आपको चेक करते रहना है कि आपका जो भी कोई नया जो अपडेट है आया है या नहीं आया है, ये कहाँ से चेक कर सकते हो आप। जैसे ही इस पे चेक Busy updates पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे एंटर करना है, करना चाहिए, नेट ऑन होना चाहिए और यहाँ पे चेक कर सकते हो कि मेरे पास अभी करंट में जो वर्जन है 2.1 है, जो लेटेस्ट वर्जन है वो भी 2.1 है। अभी कोई नया वर्जन नहीं आया है। अगर आपके पास कोई पुराना वर्जन है जैसे 1.1, 1.2, तो आप इस तरीके से अपडेट कर सकते हो। अपडेट करने में आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। इस तरीके से जो भी Busy Software द्वारा नए नए जो updates आते हैं, अभी जैसे आपके पास IFF का जो नया जो फीचर्स आया है इसके बारे में इन्होंने जैसे ही जीएसटी पोर्टल पे कोई भी नया अपडेट आता है या कोई से भी नए रिटर्न्स के बारे में जानकारी दी, जैसे ही अपडेट आ जाता है तो उसके ऑलरेडी वर्किंग चलती रहती है और जैसे ही जीएसटी पोर्टल पे वो फीचर्स अनेबल होता है तो ये उस ऑप्शन को अनेबल कर देते हैं और उस पर नया अपडेट ला देते हैं।
इस तरीके से आप अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।